ममता के गढ़ में अमित शाह को मुद्दत बाद मौका मिला तो उन्होंने सियासी धमक दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। पोस्टर और बैनर से पटे शहर में जब बीजेपी अध्यक्ष अपने समर्थकों के बीच पहुंचे तो पहला और आखिरी निशाना बनी ममता दीदी। हिंदू वोट बैंक को लुभाने के लिए बीजेपी अध्यक्ष ने मूर्ति विसर्जन पर पाबंदी को लेकर ईंट से ईंट बजाने का ऐलान कर दिया।
मैं गारंटी देता हूं, एक बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाइए, डंके की चोट पर दुर्गा विसर्जन होगा और सरस्वती की पूजा होगी, कोई रोक नहीं सकता आपको।
रैली से पहले तृणमूल पर हल्ला बोल की सियासी जमीन तैयार थी। इसकी शुरुआत होते ही शाह के तेवर तल्ख हो गए। उन्होंने पश्चिम बंगाल में बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या पर सरकार को ललकारा तो एनआरसी जैसे गंभीर मसले को लेकर ममता को घेरा।
ममता दी, ये स्पष्ट करिए, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष स्पष्ट करें कि आप देश की सुरक्षा को आगे रखते हो या अपने वोट बैंक की पॉलिटिक्स को आगे रखते हो।
अमित शाह कोलकाता की धरती पर उतरे और एयरपोर्ट से बाहर आते ही ममता समर्थकों ने उन्हें काले झंडे दिखाए। गो बैक के पोस्टर लगे, वापस जाओ के नारे लगे। टीएमसी कार्यकर्ता सड़कों पर उतरे तो पार्टी नेता काला कपड़ा पहने मंदिर पहुंचे।
मैं अपना नाम में पूजा नहीं दिया। Mamata Banerjee, Abhishek Banerjee and all India Trinamool Congress सबको इतना पावर दें कि ये लोग बंगाल में घुसने ना सके।
इस बार काले झंडों के साथ जहां मां दक्षिणेश्वरी के दर्शन करते आए नजर नेता, तो वहीं साथ साथ ये भी साबित कर दिया कि अगर महिषासुर बंगाल के अनुसार या बंगाल के नेताओं के अनुसार कोई है तो वो है अमित शाह। लेकिन इस कांटों की टक्कर में एक बात तो साफ है कि रंग भले ही कपड़ों का और झंडे का कोई भी हो, राजनीति बरकरार है।
विरोधियों की बौखलाहट के बीच अमित शाह आत्मविश्वास से भरे दिखे, लेकिन उन्हें भी पता है कि अपने समर्थकों के बीच हौसलों की उड़ान भरना तो आसान है, मुश्किल मिशन पश्चिम बंगाल है। वर्तमान में 2 लोकसभा सीटों पर कब्जा जमाने वाली बीजेपी ने आगामी लोकसभा चुनाव में 22 सीटें जीतने का लक्ष्य तय किया है। बीजेपी और पार्टी आलाकमान के लिए ये राह आसान नहीं है।